पीडी सिगरेट शराब से तो कैंसर होता ही है। ऐसे ही बिना कुछ अब कितने माताओं बहनों को किसी को ब्रेस्ट का किसी को यूट्रेस का किसी को औरी का कैंसर हो रहा है। प्रेंसर की प्रीशन बढ़ती जा रहे हैं। यदि देश बीमार होगा तो आगे नहीं बढ़ेगा हमें अपने बच बहुत तरह से देश को देखना है सबसे पहले हमारा हिंदुस्तान रोगमुक्त होना चाहिए घर में एक आदमी बीमार हो जाता तो पुरे घर में कोराम मत जाता है पुरे घर में एक चारों तरफ आखों में आशू पीड़ा कुछ नहीं रहता एक घर में अरे बड़ी बीमारी को दुबाद चोड़ो किसी का डेंगू भी हो जाए तो पुरा घर उपर नीचे हो जाता है हमें इस देश को फिजिकली फिट रखना है मानसी कुरुप से तनाव मुक्त रखना है आज किसी भी लेबल पर हो यदि हमारी चेतना कस्तर उचा नहीं होगा तो आपस में तू-टू-मेमे के लावा कुछ नहीं होगा एक दूसरे को कोसने के लावा कुछ नहीं होगा एक दूसरे को दोस देने के लावा कुछ नहीं होगा हमें एक बहुत उची मानसिक जेतना चाहिए जहां हम सुएम आगे बढ़ें और सब को आगे बढ़ाने के लिए हम हो सला दें ऐसा हमे धेश बनाना है यह बहुत जरूरी आज के समय में, किसी भी लेवल पर देखो, चारों तरफ हमें गुद्साह का बातावन बनाने क्या हो सकता है, स्रिजनात्मक, रचनात्मक बातावन बनाने क्या हो सकता है, यह दूसरा प्रसंग है, तुम्हें कह रहा था, यह अध्यात मिटता है, जहां आ यह हरी कुरेना चाहिए अच्छा बताव आपने थोड़ी भूतो रामायन किसी ने कहानियों के माध्यम से किसी ने सीरियल के माध्यम से किसी ने ऐसे सुनी है तो राम जी को ब्लड प्रेशर था बोलो कहीं रामायन पूरी इतिहास है दस्तावेज है पूरा भगवान राम जी को जब सीता काहरण हो गया तो तो कोई blood pressure या depression हुआ देखो भगवान राम जी को लक्ष्न जी को दुरगा जी को सरस्वति जी को कीशी भी महापृष को blood pressure sugar की भीमारी नहीं थी इसका कोई प्रमान नहीं मिलता है पूरे दस्तार इंग हमारे प्रास मैं राम recipe तो यह मैं पढ़के बता रहा हूं अगली बात सारे हमारे महापुर्श फिजिकली फिट थे आप किसी की प्रतिमा देखो कितनी संदर प्रतिमा दिखते हैं सम्हापुर्शों की गुर्गोविन जी का चित्र देखो भगवान बुद्ध भगवान महाविर भगवान राम भग लिए कर वस्बस बोट करके फिजिकली फिट रहना है वेंटरली फिट रहना है सुबह उठकर के महापुर्शों का चित्रा देखा करो और वह हमारे आदर्स हैं वह हमारे रॉल मोडल है वह हमारे आइकोन है तो हमारा जीवन कैसा हो तो आप मेरे साथ बोलेंगे जरा आप दीजिए हमारा जीवन कैसा हो हमारे पूरवजों कि सिसमे क्या है चोटा सा है हमारा जीवन कैसा हो तो आपने पूरवजों जिसा हो अरे मैं कह रहा था योग हमारा स्वभाव है योग हमारे खोन में है जैसे कोई बात बोली जाते हैं तो एक बात कहीं जाती है यह हमारी संस्कृती नहीं है जैसे कोई घलत काम करता है को दुराचार बेविचार करता है ब्रश्टाचार करता है घलत काम करता है तो बोलते हैं यह हमारी संस्कृती हमारी संस्कृती क्या ह योग अध्यात्म सच्चाई इमांदारी अहींसा सत्य यही तो योग के सिद्धानत है मैं आपको किताबों से मैंने किताबे पढ़ी है मैंने अश्टध्याई महावाश्य योग दर्शन सांग के योग इन्याय वैशेशिक वेदान्त मिमांसा सब बहुत पढ़े हैं लेकिन कि ना आपको ना आपकी बहाँ सामें बताने चारा हूं कुछ बाते हैं तो योग हमारे खौन में योग का आधार लें करके ज्यान विच्यान तकनीकी समय फोशल प्रबंध्न इसको किसमें परिवर्टित करना है किसमें बोला था वैल्थ में सम्रिध्धी में और मैं उसका उदानों आपके सामने, मैंने जन्म से सम्रद्धी नहीं पाई है, मेरा जन्म किसी कोर्प्रेट हाउस में नहीं हुआ है, मेरा जन्म किसी शंकराचारीय के खांदान में नहीं हुआ है, मैं एक किसान के घर में पैदा हूँ, अनपण मावाप के घर में पैदा हूँ, चोटे से चोटे से गाउं में पैदा हुआ हूँ अब बात आगई भागे की उसके भी बात मिलूँगा अब यह मैं बात इतनी से कर रहा हूँ पहले एक बात याद रखना मनुश के रूप में भगवान ने हमको पैदा करके दुनिया के सबसे बड़ी दूला दे दिया क्यों बई जवान? कहाणा मैं? हरियोम बड़ा मजबूत सा है फिजिकल टीचर है क्या? ठीक है, फिजिकल टीचर को ऐसे फिट रहना चाहिए चलो पहले तो हरियोम के लिए ताली बजाओ यह फिजिकल टीचर तो है लेकिन यह फिजिकल टीचर जैसा लगता है हर योम अभी उमने क्या बात कही थी याद है इसको बात याद रहे गई ने तो कई बार तो नो मैं पड़ो उसमें आता हूं तो कई बार वैसे घबरा जाते बचे तो इसने बात को याद रखा ने तो कई बार आदमी फिजिकली तो फिट रहता है बोलो फिजिकली फिट है नो बोलो इसमें दिमाग कर टुपपा भी नहीं है हां कुछ ऐसे बोलते रहते हैं ऐसा नहीं है तो हरियोम के लिए एक बार ताली बदाओ इसने बात भी याद रखें बैठो बेटा ऐसे फिट लेना भगवान ने इनसान की रूप में हमें जन्म दे दिया कि हमारी इस सबसे बड़ी सोगा था कि भगवान ने में इनसान बना दिया बाकी हम जिन्दगी में कुछ भी बन सकते हैं कि आपको यही बातें बच्चों को सिखाने है दूसरे भाई उदर पीछे बैठे वे थे बलबाबाबाजी आपका भाग्य बड़ा मुचा है कि आप में से थोड़ा बुकुछ जोतिस के बारे में जानता है थोड़ा बहुत किसी जोत्ती हाथ उतरे इखा दिखाने के वाले के पास गए कभी या कुछ खुछ तो खुद भी जानते हैं आपस में देखते रहते हैं अचा यही अजय बताओ थोड़ा जैसे बारे में जानते हैं न थोड़ा जानते हो हम बिआर आट देखो हम गोरसे देखो इसमें कहीं भाग और एखव दिखते है जोटे नहीं है देखो आपको थोड़ा बहुत बैस लिए मेने तो कभी हाथ दिखवाया है नहीं मेरे को दरसल देश के बड़े बड़े जोत्ती भी मेरे पास में आते रहते हैं बलो बाबाजी आप ऐसे तो भाग्ये के बारे में कभी बात नहीं करते हो आप कहते हो पुर्शार्थ करो लेकिन प्रारब्द भी बड़ी चीज होती है तो मेरा हाथ देखने लगे सुनो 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 मैं मानता हूँ प्रारब्द को नहीं मानता है सरी बैठो मैं आपको दूसरी बात कहना चाहता हूँ कुछ लोग ना इसी बाट में बैठे रहते हैं बाबाजी मारे तो किस्मत ही माड़ी है कुछ बोलते रहते हैं बाबाजी क्या करें मारे तो भागी खराब है यह हमारी तो किसमत ही कमदोर है बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं बहनों यह बात है मैं एक जोची ने यह देखो यहां एक लंबी सी रेखा होती है उसको भागे रेखा बोलते हैं मेरे हाथ में यह आयूश रेखा तो है पूरी लेकिन भाग ये रेखा मेरे हाथ में है ही नहीं तो क्या मेरा भाग ये कमदूर है मैंने अपना नहीं मैंने तो करोड़ों लोगों के भाग ये भदला है बात मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इस बात के उपर कभी भी अपने आपको कोसना यह अपने आपको दुर्भाग्य साली समझना कभी नहीं पांच चीजें आदमे को बड़ा बनाती है चलो, अब अगली बात सुरू करते है एक के बाद, दूसरी बात आज मुझे आपको बहुत को सिखाना है मैं आपसे पूछता हूँ कोई भी आदमी जीवन में बहुत बड़ा बनता है मैं इस वात का उतर नहीं दूँगा यह मैं आपसे पूछूँगा कोई भी आदमी दुनिया में बहुत बड़ा बनता है किसी भी फिल्मे फीजिकली, सोशली, एकॉनोमिकली, स्पिच्छली, पॉल्टीकली different aspect हैं हमारी life की different field है तो किसी भी field में कोई आदमी बहुत बड़ा बनता है तो उसको कौन बड़ा बनाता है hard work चलिए ये उतर बहुत अच्छा एक ये बहुत अच्छी बात है इसको hard work को पुर्शार्थ बोलते है पुर्शार्थ आदमी को बहुत बड़ा बनाता है चलो दो बाते मान लिए आपकी एक पुर्शार्थ लक्षे परमात्मा की कृपा confidence गौल उसके सामने लक्षे क्या है गौल क्या है धे क्या है motivation और बहुत अच्छे चिवतर दे रही हो कर्म कर्म पुर्शार्थ तो तो एक ही बात है अधिरोड़निष्ट है discipline willpower experiment and research innovation research and innovation पूरी दुनिया में न लोग इसमें लगे रहते हैं अपने हिंदुस्तानी बहुत कम लगते हैं किसी कोई पूछो क्या बने का डोक्टर बनोएंगा इंजेनियर बनोगा पॉलिटीशाइन बनोगा कोई नहीं का था साइंटिस्टर बनोगा है इस हां बता दे ये कर्शन भी गणिए देर से इसका बुल बला उठा इसका फोट नहीं पड़ेगा ओम गुरुजी कठिन परीश्रम पक्का इरादा कठोर मेनत आपके यह कई हो यह सब्सक्राइब आपका बड़ा जबर्दस्त फोलोवर उन्हां पका दिख रामला मैदान में भी था ठीक है बसा यह ना इसमें दरसलना घणा ताकत घणी उठी है इसमें बहुत अच्छा इसक अगली बात कर रहा हूँ अपनी डैरी निकालो और इसमें नोट करो कुछ चीज़े बहुत गहरी चीज़े आपको आपको देश बनाना है और मने संकल्प लिया हुआ है मेरी जिन्दगी का आगे आने वाला जितना भी समय है उसका 80 प्रतिशत मैं एजुकेशन में ही लगा देता है ग्यान के आधार पर ही भारत और विश्व का भविश्यत होगा यह बहुत बड़ी बात कहा रहा हूँ जो बेसिक फांडेशन जो लाइफ की होती है वो किस से तयार होती है ग्यान से नालेज से और इसी के आधार पर आगे की सारी चीजें तयार होनी है यह बहुत बड़ा लक्ष है इसके आगे की चीज़ों पर जड़ा आगी सोचिए मैं आपसे पूछता हूँ कोई आदमे डॉक्टर है किसी से है ग्यान से इंजिनियर है तो किस से है ग्यान से बहुत अच्छा कोई किसान है नालेज नहीं है नालेज साइंस टेकनलोजी इसके लिए एक के बात दूसरा उसी का रूपान तरण है उसी के दूसरे दूसरी रूप है नालेज का इंपूट नहीं है एग्रिकल्चर में कुछ नहीं हो सकता नालेज का ही अगला रूप साइंस है टेकनलोजी है जियान उसका हिंदी में बोलते ना जियान विज्यान टकनेकी कोशल प्रबंधन और इसी को जब हम एग्जिक्यूट कर देतें इनको रूपांतरित किसी कारे विशेश में तो सम्रिद्धी बन जाती है ज्यान विज्यान ज्यान तकनीकी कोशल प्रबंधन इक्वल्टू सम्रिद्धी प्रस्परिटी और कुछ नहीं है तो हमें यदि एक मुनश्य को बहुत महान बनाना है एक देश को बहुत महान बनाना है तो उसको ग्यान वान बना दे जब भारत ग्यान शक्ति में दुनिया का सिर्मोर था तब वो विश्यू गुरू था तो विश्यू की महाश्क्ति था तब वो जगद गुरू था अब अगली बात जि चीजी हमें महन बनाती है पुरशार्थ प्रारब्द प्रारब्द का पहले भी लिख सकते हो क्योंकि फांडेशन तो प्रारब्द की होती है यह तो हमारे अनेक जन्मु का करमाश है करमफल व्यवस्ता नयाई व्यवस्ता जिसको भगवान की कहते हैं सब के भीतर देखो एक जैसा एक जैसा बुद्धी का स्थर नहीं है क्यों कि पिछले प्रारब्द भी है सबका एक जैसा स्वर नहीं है, क्योंकि ये प्रारब्द है, सबके एक जैसे भावना ही नहीं है, दिल एक जैसा भावना ही नहीं है, सबका एक जैसा स्वभाव भी नहीं है, कुछ बच्चे स्वभाव से ही, ये बहुत बड़ा सत्य है, ये क्या है, ये करमफल व्यवस्था ह मैं इसको मानता हूँ लेकिन मैं मानता हूँ प्रारब्ध की बहुत बड़ी भूमिका है प्रारब्ध को भाग्य बोलते हैं किस्मत बोलते हैं डेस्टिनी बोलते हैं अलग लग शब्द अंगरी जी में डेस्टिनी बोलते हैं वैसे उर्दु आदी में आम भासा में किस्मत बोल देते हैं वैसे उसको भागी बीबेते हैं इसके लिए बहुत उंचा शबसे है प्रारब्ध क्या सब्दाइ बोलो प्रायरब्ध देन प्राह्ट से भी ज्याधा बनोब पुर्शार्थ होता आप पुरर्शार्थ करके प्रायरब्द को भी बदल सकते हो तो मनुष्य को महान बनाता है उसका प्रारब्द और पुर्शार्द जिनका प्रारब्द बहुत उचा नहीं होता है वो ऐसा ही समझो कि धर्ती तो बहुत अच्छी है पानी बहुत अच्छा है मिट्टी बहुत अच्छी है फटाइल मिट्टी है लेकिन बीजी खड़ाब है तो उसमें फसल अच्छी नहीं होती है गाई के नसल बहुत अच्छी है लेकिन जिस नंदी से उसको नया करवाया क्रोस करवाया, वो पांस किलो दूद देने वाली गाय का बचड़ा था, अब उसकी तो नसल होगी, वो पतास किलो वाली दूद देने वाली गाय है, ये मैं आपको इसलिए उधान दे रहा हूं, मैंने जमीन का भी उधान दिया, मैं पशु का भी उधान दे रहा हूं, वो य पूलीन आत्मा ऐसे शब्द प्रियोक किय जाते हो को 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 बहुंत बड़े घौंदान में पड़ा हो गया उसको नहीं बोलते हैं ये उंचा प्रारब्ध जिसका होता है वही पुने शिलातमा होती है वही कुलीन आत्मा होती हैA aşई यसे शास्द्रों में परंप्रा हैं इसकी जब पर यह आप लोगों की बहुत बड़ी जिम्यदारी है चहे किसी का प्रकम जोर प्रारब्ड है थोड़या पुरषारथ कम जोर तो भी वातवरन ऐसा दो इन्वारमेंट बहुत बड़ा शब्द है इन्वारमेंट ऐसा दो जैसे बाते बहुत है बहुत बहुत बॉल रही थी ना उत्साह का वातान वट वातावन कैसा दो वातावन दो सकारात्मकता का अधे अमार्ग पर चले वीर तो, पीछे अब न निहारो, हिम्मत कभी नहारो, वीरो हिम्मत कभी नहारो अधे अमार्ग पर चले वीर तो, पीछे अब न निहारो, हिम्मत कभी नहारो वीरो हिम्मत कभी नहारो तुम मनुष्य हो शक्ति तुम्हारे जीवन का संबल है और तुम्हारा तुलित साहत भी नहां की अचर है ओ साथी बढ़ जंसल भल को, ओ साथी के वल पल भर को माया मोह पिसारो हिम्मत कभी नहारो पीरो हिम्मत कभी नहारो अर हिम्मत कभी नहारो पीरो हिम्मत कभी नहारो मत देखो कितनी तुली है कितना लंबा पत है मत देखो कितनी दूरी है कितना लंबा पत है और न सोचो साथ तुम्हारे आज कहां तक जग है लक्ष प्राप्त की बलिवेदी पर अपना तन मनवारो हिम्मत कभी नहारो पीरो हिम्मत कभी नहारो कर हिम्मत कभी नहारो पीरो हिम्मत कभी नहारो आज तुम्हारे साहत पर ही मुक्ति सुधा निरे भर है आज तुम्हारे साहत पर ही मुक्ति सुधा निरे भर है आज तुम्हारे सब के सांथी पोट कर्ण के सब है ओ साथी बढ़ चलो मार्ग पर आगे सदा निहारो हिम्मत कभे नहारो हिम्मत कभे नहारो अर वेह मार्ग पर चलो इंन्दो तीचे अब ननिहारो हिम्मत कभे नहारो हिम्मत कभे नहारो तो एक उत्साह, एक शोर्य, एक प्राक्रम, एक दूस, एक जुनौन। एक पागलपन, एक दिवानगी, मनुश्य के भीतर हमेशा है, संकल्प की ज्योती जलती रह देजिए जमी सलाम करे आसमा, सलाम करे, करो काम के सारा जहां सलाम करे मिता दो जुल्म की आँधी की तुम को राद बनो, ठाक में मिलकर भी कौम की आउलाद बनो करो काम के सारा जहां सलाम करे करो काम के सारा जहां सलाम करे तो सुनो, एक उत्सा न रहना चाहे मनुश्य कुछ लोग हमेशा निराशा निराशा के बाते करते रहते हैं वेद में उत्साह के घीत गाए हैं, शोरे के पराक्रम के घीत गाए हैं अगनी असमी जनमना जात भीदा, घृतम में चक्षम में तमास अनकर सिधात रसो इमान और अजसर घरम हमेर असमना बोले मैं जनम से ही आग हूँ, आधी और तुफान हूँ, जिद करो और दुनिया जी तो आगे बढ़ते चलो अरे इस दुनिया की तो बात का तुम तो त्रिलोकि को जीत सकते हो ये ऐसे वेदों में मंतर गाए गए जिवन में आज़ित होने वाला नहीं हूँ, जिवन में ऐसा उसा रहना चाहिए निराशा वादी जो विचार होते हैं ना वो कभी आदम्यों को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं इसलिए कहा जाता है सबसे बड़ा जीवन का मंत्र है आशा आशा उत्साही जीवन है और निराशा मित्यू कहा जाता है तो मैंने का तीसरी चीज बनाती है विक्ति को बातावरण क्या है बोलो तीसरी बात हमें बहुत अच्छे बच्चे बनाने हैं बहुत अच्छे विद्यार्थी तयार करने हैं भारत का भविश्य बहुत अच्छा तयार करना है तो हमें अपने घर का बातावरण बोलो अपने भीतर का बातावरन भी अपने भीतर का बातावरन अपनी मनास्थिती और भार की परिस्थिती तहे जैसे भी हो उसको भी ठीक वर लें क्या दिक्कत है अपने भीतर का बातावरन अपने भीतर की मनस्थिती भार की परिस्थिती भार का बातावरन घर का परिवार का समाज का राष्ट का वात और भी अच्छा बनाना है जब हमने स्वदेशी का अंदोलन शुरू दिया तो इस देश में आसर दस साल पहले दस साल पहले तक पांस साल पहले तक ही आहलाद बनीवी थी कि लोग इंपोर्टिट चीजों को यूज करने में प्रियूप करने में अपना गोरो समझते थे मैं इंपोर्टेट क्रीम यूज़ करती हूँ मैं इंपोर्टेट पाउडर यूज़ करता हूँ मैं इंपोर्टेट सेंपू यूज़ करता हूँ मैं इंपोर्टेट शाबून यूज़ करती हूँ करके देश के बाहर लेकर के जाती हैं इसलिए स्वदेशी अपनाईए और देश को आर्थिक गुलामी से मुक्ती बिलाईए एक विचार पैदा किया है कि विचार है कि देश में आज भी हम आर्थिक गुलामी में आर्थिक पराधिंता में जी रहे हैं आर्थिक स्वाधिंता के माइञाक वश्준 को अपने प्रति गोर्व का स्वय के प्रतिगोर अपनी भाशा के प्रतिगोरव निवेश अभूशा के प्रतिगोरव अपने राष्थ के एक दूसरे के प्रती ब्रामन ख्षत्र वैस्य दलित शुद्र एक दूसरे के प्रती गोरव रखे यह वातावंण बनाने की जरूरत आ इस को पराद कर देंगे कोई कहता हिंदू इस देश को इस नीज में उसलमान इस जे यसको क्षा जाएंगे कोई कहता हिस नाम और रखे यह वह पतानी क्या क्या वाजी उड़ती रहती यह अच्छा वातावर्ण कि निशानी नहीं है अच्छा वातावर्ण देश में बनायो उस्फे गपता ना सोच पाओ तो इतना तो जरूर सोच सकते हो आप अपने स्कूल का वातवर्ण बहुत अच्छा बना सकते हो और मुझे पुरा विश्वास आप बनाओगे इसी से देश बन जाएगे यहिए सैहे आप करें जी पुरे देश का वातांगे बढ़ा खराब है दिल्ली का वातांगे बढ़ा खराब है आप अपने स्कूल को तो ठीक करो भाईया हां अकाश बांधू पाताळ बांधू सुनो हमें स्वयम पर भी केंद्रित होना होगा समस्ठी को भी देखना होगा जैसे जैसे आपका बड़ा सामर्थे होता जाए तो समस्ठी के बारे में भी सोत ना लेकिन सुरुवाद स्वयम से करना हम बदलेंगे युग बदलेंगा हम सुधरेंगे जग सुधरेंगा यहां से सुरुवात तो करो वातवरन बहुत अच्छा बनाने के में जरूरत अपने स्कूल का वातवरन बहुत अच्छा बना सकते हैं हमने अपने आचारे कुलम का एक भी बच्चा जोट नहीं बोलता है। हमारे आचारे कुलम का एक भी बच्चा गाली नहीं देता है किसी को। हमारे आचारे कुलम का एक भी बच्चा देर से नहीं उठता है। हमारे आचारी कुलम का एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जो योग ना करता हो वातावन बनाया है वो हमने सुबह जल्दी उठना ही पड़ेगा सबको अभ्यास बनाओ आदत बनाओ जो हम बार-बार करते हैं वह हमारी आदत बन जाती है जीर्मन में सबसे बड़ी चीज है आदत स्वभाव अभ्यास प्रैक्टीस आद भी तो बहुत अच्छा लेकिन इसकी आदत बड़ी खराब है बहुत तो बहुत अच्छी है मेनत बहुत करती है घर में साफ सफाई बहुत अच्छे से रखती है खाना बहुत अच्छा पकाना जानती है मेहमानों का भी बात की भी इ कि बहुत सी बाते आप सुनते हो रोज आदत बहुत बड़ी चीज है आप बच्चों की अच्छी आदत बनाई जो बच्पन में आदत पढ़ जाती है न वही जिंद्गी बर रहती है